Since we were talking about the exchange rate, law of one price, etc., it is very important to have a proper understanding of the concept of theory of purchasing power parity. हम इस कॉन्सेप्ट को बहुत एक्सटेंसिवली इस्तेमाल करते हैं। आपने देखा होगा जब आप जीडीपी किसी भी मुल्क की कंसिडर करते हैं कि उसकी जीडीपी क्या है, तो आपको दो वैल्यूज़ देखने को मिलती हैं, एक जीडीपी होती है, एक जीडीपी के साथ तीन दफ़ा पीपीपी लिखा होता है। वो जो तीन दफ़ा पीपीपी है इसका मतलब होता है Purchasing Power Parity. तो कंपैरिजन पर्पस के लिए हमें, हमारे लिए ज़रूरी है कि हम परचेजिंग पावर की पैरिटी को अकाउंट फॉर करें जब हम जीडीपीज़ को कंपेयर करते हैं अक्रॉस डिफरेंट कंट्रीज़ के, वहाँ ओवरऑल सूरत हाल, इकोनॉमिक सूरत हाल इस पर्टिकुलर कंट्री की कैसी है। तो अभी Purchasing Power Parity का थ्योरी होता क्या है, ये कहता क्या है? Purchasing power parity is an economic theory जो कि डिफरेंट कंट्रीज़ के करेंसी को कंपेयर करती है by taking into account the basket of goods approach. अब बास्केट ऑफ गुड्स अप्रोच का मतलब क्या है? आपने सीखा होगा कि जब हम इन्फ्लेशन को मेजर करते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स निकालते हैं, तो वहाँ हम एक बास्केट ऑफ गुड्स लेते हैं। बास्केट ऑफ गुड्स का मतलब ये होता है कि आप सिर्फ सोने की कीमत लेंगे या सिर्फ पेट्रोल की कीमत लेंगे तो आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि एक आम आदमी मसलन जो कि पेट्रोल नहीं ख़रीदता, उसके पास कोई सवारी नहीं है, या वो सोने का ख़रीदार नहीं है, उसके अंदर सोने की कीमतों की उतार चढ़ाव या पेट्रोल की कीमत की उतार चढ़ाव उसको कैसे असरअंदाज करती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक आम आदमी के ज़ेर इस्तेमाल जो भी चीज़ें होती हैं, खाने की, पीने की, साबुन, पानी का बिल, गैस, ये तमाम चीज़ें जो एक आम आदमी के एक एवरेज हाउस होल्ड के अंदर इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं, उन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रख के हम एक बास्केट बनाते हैं। तो इसी तरह से जब आप Purchasing Power Parity को कैलकुलेट करते हैं या कंसिडर करते हैं तो यहाँ हम वही बास्केट की अप्रोच को इस्तेमाल करते हैं। हम किसी एक चीज़ को नहीं लेते, हम कहते हैं कि ये चंद चीज़ें जो कि ज़रूरी हैं इस्तेमाल की, इनको अगर मैं लूँ तो यूएसए में जाऊँगी, न्यूयॉर्क में, तो वो यही ये जो छः चीज़ें मुझे इसेंशियली चाहिए वो छः चीज़ें एक मतलूबा मिकदार में अगर मुझे ख़रीदनी है अपना गुजारा करने के लिए, तो न्यूयॉर्क में वो छः चीज़ें कितने की आएंगी, लाहौर में कितने की आएंगी, पेशावर में कितने की आएंगी, पाकिस्तान के किसी केपी के अंदर के, के अंदर लोकेटेड गाँवों के अंदर वो छः चीज़ें कितने की आएंगी। जब हम उस बास्केट की ओवरऑल कीमत को कंपेयर करते हैं तो वहाँ से हमें Purchasing Power Parity का को कैलकुलेट करने में आ, मदद मिलती है। So basically Purchasing Power Parity के अंदर हम बास्केट की अप्रोच को इस्तेमाल करें, एक किसी कमोडिटी को नहीं लेते, उसकी कीमत को नहीं ले रहे। सो, अभी क्या है कि we are going to take into account the price of the basket in different places.
या हम अभी चूँकि करेंसी की बात करें तो हम करेंसी, डिफरेंट करेंसी की वैल्यूज़ लेंगे बास्केट के फॉर्म में कि इन तमाम चीज़ों को लेने के लिए उस करेंसी में कितने पैसे लगेंगे और उनको हम उसकी रेशो निकालते हैं ताकि हम Purchasing Power Parity को कैलकुलेट कर सकें। इसी चीज़ की फर्दर वजाहत करने के लिए I take the help of a formula. So when we are trying to find out the Purchasing Power Parity, we use this formula which is S equals to P1 over P2। और अभी मैंने जो S है that is the exchange rate of currency 1 to currency 2, और इसमें जो P1 है this is the cost of good X in currency 1। हम अभी एज्यूम करें एक गुड की बात करें, लेकिन यहाँ हम बास्केट इस्तेमाल करते हैं तो आसानी के लिए हमने गुड एक्स लिया है। करेंसी 1 का में कित कोई भी एक चीज़ आपको कितनी कीमत अदा करनी पड़ेगी करंट कंट्री 1 में, और कंट्री 2 की करेंसी जो है उसको हमने अगर करेंसी 2 बोला है उसके अंदर जो cost of the same good X की कितनी कीमत अदा करनी पड़ेगी वो आपने रखी डिनोमिनेटर में, तो आपको exchange rate of currency 1 to currency 2 बन जाएगा, मिल जाएगा। इसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड एक और कॉन्सेप्ट है that is called the Big Mac index. आप कहते हैं कि अगर हमने मैकडोनल्ड्स चूँकि दुनिया भर में बहुत से मुल्कों में पाया जाता है तो एक इंडेक्स बनती है इसी Purchasing Power Parity को अकाउंट फॉर करके। वो कहते हैं एक आम आदमी के खाने के लिए बिग मैक है और बिग मैक मुख्तलिफ मुल्कों में कितने का मिलता है उस पर्टिकुलर चीज़ को अकाउंट फॉर करेंगे तो हमारे पास यहाँ Purchasing Power Parity Big Mac index के फॉर्म में भी कैलकुलेट होती है। ठीक है, तो that is also considered as a tool to assess the Purchasing Power Parity. Now suppose हमारे पास यहाँ हम अज्यूम कर रहे हैं इसी चीज़ को फर्दर अंडरस्टैंड करने के लिए कि it cost ten dollars to buy a shirt in the US and it cost eight euros to buy the same shirt in Germany. Germany में आप वही कमीज़ को ख़रीदेंगे तो आपको आठ यूरो देने हैं और सेम कमीज़ की कीमत यूएसए के अंदर दस डॉलर है। तो इससे हम इस कमीज़ की मदद से हम कमीज़ की कीमत की मदद से हम Purchasing Power Parity को अकाउंट फॉर करके अपना एक्सचेंज रेट को सीखेंगे कि वो कैसे निकलता है। तो the first thing you must first convert eight dollars into the US dollar. आप यूएस डॉलर में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि दोनों की सेम वैल्यू होनी चाहिए ऊपर नीचे। आपको पता चला कि यूएस डॉलर के अंदर जब हम इसी जर्मनी की अंदर पाई जाने वाली कमीज़ को की कीमत को कन्वर्ट करते हैं तो that turns out to be पंद्रह डॉलर। तो अब आपने now it has become very easy. तो आपके पास अगर एक्सचेंज रेट आपने निकालना है तो that will be simply the कीमत of shirt in Germany in dollars divided by the price of shirt in USA in dollars. तो आपके पास ये आ जाएगा फिफ्टीन बाय टेन और this will give you the exchange rate, the Purchasing Power Parity of 1.5, right. अब इसका मतलब ये है कि for every one dollar spent on the shirt in US आपको 1.5 डॉलर।
चाहिए होंगे जर्मनी में सेम कमीज़ को परचेज करने के वास्ते। तो this is how we can use the concept of purchasing power parity to understand the differences in the exchange rates in two different countries in terms of the basket approach.